हेलो स्टुडेंट्स आज इस वीडियो में हम लोग शुरू करने जा रहे हैं केमिस्ट्री का दूसरा चैप्टर प्रियॉडिक टेबल यानि कि अर्रेंजमेंट ओफ दे एलिमेंट्स इन प्रियॉडिक टेबल और प्रियॉडिक प्रॉपल्टीज का डिस्कुशन तो इस पहले वीडियो में सबसे पहले हम लोग पढ़ दें इसके कुछ इस्टॉरिकल आस्पेक्ट और प्रियॉडिक टेबल के डिटेल्स के बारे में कि हमको क्या-क्या पढ़ना है किन साइंटिस्ट ने क्या डिस्कवरीज की इसमें देखिए जैसा कि हम जानते हैं सो फार 110 से 115 ऐलिमेंट डिस्कवर हो चुके हैं जिसमें कि कुछ नैच्रल हैं कुछ आर्टिफिशली मेड ऐलिमेंट्स हैं इनको एक टेबल की फॉर्म में रो एन कॉलम के फॉर्म में अरेंज किया गया है क्योंकि उनमें देखा गया कि डिफरेंट तरह की प्रॉपर्टीज फिजिकल प्रॉपर्टीज और कैमिकल प्रॉपर्टीज के बीच में सिमिलेरिटीज है तो उसका एक क्लासिफिकेशन बनाया गया जिस से हमको उन ऐलिमेंट की स्टड़ी करने में आसानी हो जाए तो इस चीज के लिए जो सबसे पहले दो साइंटिस ने सबसे जादा कंट्रिबूशन दिया आफकोर्स वो डिसकार्ड हो गया वो सक्सेस्फुल नहीं हुआ क्योंकि बाद में और भी कई प्रॉपर्टीज एलिमेंट्स की डिसकवर हुई जिसके कारण वो डिसकार्ड हुआ लेकिन उनका कंट्रिबूशन तो इनिशेटिव है तो सबसे पहले उनके बारे में सीख लें देखिए पहले साइंटिस थे डबर नियर जिन्होंने 1815 में बहुत टाइम बीच गया स हारा सो पंद्रा में डबर नियर नाम के साइंटिस ने physics के बारे में Study की कि उसने सोचा कि हम इन elements को अर дол आ इंछ करें किस तरह से Increasing order of their atomic weight उन्नोंने क्या किया elements का Apollo weight को increasing order में लेकि उसे table की form में arrange किया और कैसे arrange किया उन्होंने तीन adjustments का Tros right बनाया यानि एक element ले लिया A, दूसरा element ले लिया B, और तीसरा element ले लिया C, ये increasing order of atomic weight की आधार पे arrange किया, उसके बाद उन्होंने इस तरह से जो arrangement बनाया था, उसमें एक बात का ध्यान रखा, कि जो बीच में, middle में element आ रहा है B, इसका जो atomic weight है, वो average weight होगा, पहले और तीसरे element के atomic weight का means, atomic weight of B is equal to atomic weight of A, plus atomic weight of B, upon 2, यानि हमने एक average weight वाला element बीच में रख दिया, इन दोनों के relation में, Daubernier ने सबसे पहले इस तरह से arrangement किया, तो he arranged the element in form of increasing order of their atomic weight, and he arranged the element in the group of three called trite, trite की form में arrange किया, इस तरह से arrange किया, कि atomic weight of the middle element was found to be the average of other two elements, but this was not successful, क्योंकि ये एक limitations में काम करता था, और आगे जलकि जब और element discover होने लगे तो देखा गया disparity आ गई, वो काम नहीं बना, तो ये discard हो गया method, उसके बाद 1864 में Newland नाम के scientist आए, जिनोंने octave बनाया, Newland octave rule केलाता है, वो जैसे कि हमारे सरगम होता है, सारे गामा पाधानी, उसमें octave होता है, उसी basis पे उन्होंने 8-8 elements का arrangement बनाया, increasing order of their atomic weight, बताया, इनोंने भी increasing order of atomic weight की आधार पे, तो पहले और 8-8 element की properties, properties, similar थी, इस आधार पे उन्होंने arrangement बनाया, अब कुछ अब तक ये arrangement ठीक था, लेकिन, इन से एक गलती ये हो गई, कि इनोंने जो probable future के discovered होने वाली element थे, उसके लिए कोई जगह नहीं रखी, you did not leave any space for arrangement of the future element to be discovered, तो हुआ क्या कि बाद में उन्होंने अपनी जो table बना के दे दी, उसके बाद उसमें नए element की जगह नहीं बची, तो ये rule भी discard हो गया, ये दो historical aspect के relation में एक initiative थे periodic table में, और इसके बाद आए Mendeleev, जिन्होंने काफी substantial way में एक proper arrangement of the periodic table किया, देखे Mendeleev ने 1869 में अपना एक नया law दिया, और उन्होंने table को एक नई तरीके से arrange किया, याने के different elements को एक periodic table बना के arrange किया, और उन्होंने बोला, जितने भी elements हैं जिसको वो arrange कर रहे हैं rows and column में, यानि rows and column की form में उन्होंने पूरी एक table बनाई, जिसे उन्होंने Mendeleev periodic table बोला और उन्होंने law दिया, according to that law, properties of the element were the periodic function of their atomic weights, याने उन्होंने increasing order of atomic weight के आधार पे elements को arrange किया, और देखा कि एक regular interval पे physical and chemical properties of the element में similarity आ रही है, वो repetition हो रहा है, तो वो periodic function थी, properties यो थी, chemical and physical properties were the periodic function of the element in increasing order of their atomic weights, लेकिन Mendeleev का ये attempt उस समय ठीक माना गया, लेकिन बाद में जब atomic number की discovery होई, मुदले ने इसको discover किया, तो पता लगा कि isotope की position को हम इस periodic table से explain नहीं कर सकते हैं, और rare earth elements की position को भी नहीं बताया गया, तो ये table भी discard हो गई, और बाद में after the discovery of atomic number, जो table हमारे सामने आई है, वो मुदले की long form of modern periodic table आती है, जिसके बारे में अब हम लोग detail में पढ़ेंगे, तो आईए सबसे पहले, उसके relation में जो modern periodic law of the mozle है, उसको पढ़ लें, और periodic table के basic को समझते हैं, तो देखिए, जब मेंडलीफ ने discovery की टी elements की और periodic table बनाई, तो उनोंने क्या किया था, कि इस तरह से आप देख सकते हैं, देखिए, ये columns बनाए थे, ये columns बनाए इस तरह से, vertical way में, और उसको नाम दिया था, group, और इस तरह से ये horizontal rows बनाई थी, इसको नाम दिया था, periods, ये काम मेंडलीफ ने कर दिया था, तो मेंडलीफ ने different elements को, जैसे यहां से रखना चुरू किया, A, B, C, D, in this order, A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, तो देखिए, आप ए देख रहे हैं, ये वाले elements जितने इस group में आ रहे हैं, इनकी chemical और physical property similar थी, यहां इस group में जितने elements आ रहे हैं, इनकी chemical and physical property similar थी, and so on, जब हम left से right की ओर जा रहे थे, तो physical and chemical property में, एक तरह का increasing या decreasing order था, और जब हम उपर से नीचे आ रहे थे, तो उसी column में, यानि के group में, जितने भी elements थे, सब में एक तरह से similarity थी, chemical और physical properties में, इस तरह से उन्होंने, table की form में, periodic table बनाई, और elements को arrange किया, बस उन्होंने किया, किया, उन्होंने इनको increasing order of atomic weight के आधार पे रखा, मतलब यहां पे less number था, let atomic weight था, तो यहां जो element था, उसका atomic weight ज्यादा था, लेकिन जब मुदले ने, atomic number को discover किया, और उसके बाद elements को arrange किया, तो उन्होंने increasing order of atomic number के आधार पे arrange किया, उसमें भी नाम वही रहे, periods याने के row, and group याने के column, तो row wise उन्होंने, atomic number की basis पे elements को arrange किया, atomic number की basis पे, और उन्होंने law दिया, जिसे हम करते हैं, modern periodic law, फिजिकल और chemical properties of the elements are, periodic function of their atomic number, पर basic बात कॉमन थी, modern periodic law में, और mandelief periodic law में, ये दोनों में ही table में, rows और column का arrangement था, इसलिए ये कहा जाता है, कि मुदले ने, एक तरह से modify किया, mandelief periodic table को, और ये सच बात है, उन्होंने of course, बिल्कुल सही discovery की, और atomic number के आदहार पे आरेंज कर दिया table को, लेकिन, बन के तो वो basic periodic table, mandelief की periodic table से आई, इसलिए mandelief को बहुत बड़ा contribution जाता है, periodic table में, तो बच्चों इस तरह से आपने ये समझ लिया, कि elements को किस तरह से अरेंज किया जाता है, और एक periodic table बनाई जाती है, तो बच्चों अब हम लोग long form of modern periodic table का, एक layout समझने की कोशिश करेंगे, सबसे पहले देखिए, आपको layout clear होना जरूरी है, ताकि आपके दिमाग में, पूरी periodic table एक बार में आ जाए, और वो visible हो, कोई जरूरी नहीं है कि आप सारे elements को याद करिए, सारे के configuration याद करिए, सब कुछ याद करिए, सिर्फ समझना है, और उस जो मैं टेक्नीक बता रहा हूँ, जो logic बता रहा हूँ, उसको समझिए, तो detail में study करने के पहले, हमें एक periodic table का पूरा layout clear होना चाहिए, तो वो समझ लीजिए, वो technique समझ लीजिए, तो देखिए, आपके सामने मैंने ये पूरी periodic table बना कर रख दी इतनी सी जगए में, कैसे, इसको कैसे आप दिमान में रखेंगे, कैसे memorize करेंगे, तो देखिए, क्या होता है, जैसा मैंने डिसकस किया, कि modern periodic table या कोई भी जो periodic table थी, उसमें दो जीजे थी, group, याने के column, row, याने के period, तो ये जो table है, इसमें horizontal way में देखिए, left से right, rule याद रखिएगा, horizontal way में चलाएंगे हम, जैसे मैंने हाथ चलाया, left से right की और, तो ये increasing atomic number के आधार पे, increasing atomic number की basis पे हम बना रहे हैं, horizontal rows, क्या बना रहे हैं, horizontal rows, जिनको हम बोलते हैं, period, तो ये seven horizontal rows हैं, देखिए, ये पहला, one, two, three, four, five, six, seven, first, second, third, four, fifth, six, seven, seven periods हैं यहाँपर, left से right की और, दूसरी बात, इस पूरी टेबिल को 18 vertical columns, याने के group में बाटा गया है, तो देखिए, ये, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 18 column हैं, पहली चीज़ तो ये याद रखिए, याने के seven horizontal rows जिनको हम period बोलेंगे, और 18 vertical groups, जिनको हम column, याने के group बोलेंगे, और उसके अलावा नीचे, दो और horizontal rows हैं, जिनको में, एक में रखे जाते हैं, length and night series कहते हैं, दूसरे में element हैं, जिनको हम एक्टनाइट series कहते हैं, ये rare earth elements कहलाते हैं, तो पूरी periodic table का एक layout आपको clear होगा, अब दूसरी बास से शुरू करते हैं, तो देखिए, यहाँ extreme पे period one में, extreme corner पे hydrogen और इसके right extreme right पे 18th group में helium है, इसके अलावा कोई element नहीं है, बीच में देखिए, यहाँ दूसरे period में आएं, तो देखिए, यह three of four atomic number है, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, फिर देखिए, left पे आए, eleven, twelve, बीच की जगे खाली है, third period पे, देखिए, third period पे, यहाँ जगे खाल और उसके बाद four से continuation में आए, nineteen से लेके, thirty-six, फिर fifth period में आए, thirty-seven atomic number से, fifty-four तक, six period में आए, fifty-five atomic number से, eighty-six atomic number तक, और seventh period पे आए, eighty-seven से, hundred and eighteen, और उसके बाद, बीच के atomic number यहाँ गाएब हो जाते हैं, जिने हम कहते हैं, लैंसनाइट सिरीज, जो fifty-eight atomic number से खत्म होती है, ज hundred and three तक, तो यहाँ पर, इस तरह से atomic number की आधार पे elements को, increasing order of atomic number की basis पे elements को रखा गया, अब देखिए, तो जब हमने group बनाए हैं, तो group का classification देखिए, तो पहला group देखिए, first group, second group, अब देखिए, first, second, third, यह order में group चल रहे हैं, लेकिन इनमें arrangement किया गया, यह कहलाते हैं, left की और जो यह दो group हैं, पहला और दूसरा group, इसका नाम दिया गया, first A, second A, this is पहला group, first A, left की और दूसरा, second A, उसके बाद हमने बीच में यह छोड़ दिया, और देखिए, यहाँ पर आए, इस right hand side की तरफ, तो यह third A, fourth A, fifth A, sixth A, seventh A, और zero group, eighteen group, zero group है, तो one A और two A, यहने first A औ और second group हैं, उसके बाद 13, 14, 15, 16, 17th group जो हैं, यह third A, fourth A, fifth A, sixth A, seventh A हैं, और 18th group को बोलते हैं, zero group, बात को ध्यान में रखिए, उसके बाद देखिए, first B और second B, right की और यहाँ पर लिया गया है, देखिए, यह atomic number 29 और 30 से शुरू हुआ है, याने 11th group और 12th group को लिया गया, first B, second B, और third B से लेके seventh B तक, group three से group seven तक, eighth group को कोई नाम नहीं दिया गया, eighth group separate है, और ninth group से आने के यह eighth group आ गया, और उसके बाद यह तो फिर आई गया, tenth group ऐसे ही है, उसके बाद 11th all position पे first B और second B, तो आप यह देख सकते हैं, first B, second B इदार है, उसके बाद third B से लेके seventh B तक, इ group में भी continuation labeling नहीं कर रहे हैं, ऐसा क्यों किया गया, क्योंकि इनकी chemical और physical properties इस तरह से अरेंज हैं, कि atomic number की basis पे similarity in the physical and chemical property होनी चाहिए, तो in all हमारे सामने, कितने group आ गए, देखिए first A, second A, third A, fourth A, fifth A, sixth A, seventh A, एक तो यह arrangement बन गया, उसके अलावा एक बना zero group, और उसके बाद B में चलें, तो first B, second B, third B से लेके seventh B तक, और eighth बना eighth group, इस तरह से अगर आप total देखें, यह group हो गया, और यहाँ पर जो यह column number eight है, और जो column number ten है, इसको कोई नाम नहीं दिया गया है, तो इस सब को मिला दें, तो आपके सामने eighteen groups आ जाएंगे, इस चीज को ध्यान रखना है तो यह table आपको clear हो जाएगी, साथ में देखिए जो left की और element होते हैं, यह highly reactive element होते हैं, यह धियान रखिए, right की और जो यहाँ पर element होते हैं, यह आम तोर से non metallic elements हैं सभी, इनके बीच में यहाँ पर element रखे गए हैं, यह transition elements कहलाते हैं, यह transition elements हैं, और end में जो eighteen group है, यह noble elements कह पहलाते हैं, inert gases होती हैं, उससे फहले यहाँ पर halogen का group होता है, 7th A group, यह broadly division आपको मैंने बता दिया periodic table का, इस periodic table को अपने दिमाग में रखिए, और बच्चों, अगले वीडियो से हम लोग अब detail में study शुरू करेंगे, कि period x किस आधार पे divide किये गए हैं, group किस आधार पे divide किये गए हैं, और इनके अंदर उन metals को जो रखा गया है, elements को जो रखा गया है, उनमें कैसे periodic changes होते हैं, thank you